नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar. Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है असर और आज मैं इस खबर को लेकर आया हूं। ये खबर संबंधित है अग्निवीरों की भर्ती प्रक्रिया से। आप दर्शकों को मैं बता दूं कि अग्निवीरों की भर्ती जो है वो मुजफ्फरपुर एआरओ के अंतर्गत चक्कर मैदान मुजफ्फरपुर में अभी चल रही है और आज जो है यह गया एआरओ के अभ्यर्थियों के लिए भर्ती यहाँ पर हो रही है। इसमें टेक्निकल ट्रेड के जो बच्चे हैं वो यहाँ पर आज इस भर्ती प्रक्रिया का हिस्सा बने हैं। उन्होंने जो फिजिकल टेस्ट होता है, इसमें दौड़ है, जिसमें कि जंप है, जो आपका जो कूद है, जो आपका नाइन फीट का जो कूदना है, फिर उसके बाद जिगजैग है, उसके बाद आपका बीम है, हाइट वेट चेस्ट की जो नाप होती है, जो प्रारंभिक नाप, उसमें आपको यहाँ पर अभी उस सारी प्रक्रिया से लोग गुजर रहे हैं। आपको मैं बता दूं कि इस बार जिस तरह का फीडबैक आ रहा है, अभ्यर्थी जो बाहर आपको आ, मैंने पहले वाले वीडियो में दिखाया है कि जो बाहर अभ्यर्थी निकल रहे हैं वो छटने के बाद भी बड़ा संतोष दिखा रहे हैं। ये एक सबसे बेहतर बात है जो मैं आपको बताना चाहूँगा। अग्निवीरों की पहली भर्ती का पहला दिन और इसको लेकर जैसी जानकारी मिल रही है कि यहाँ पर 200 का बैच बनाया गया है। 200 अभ्यर्थी जो है एक बैच में दौड़ने वाले बैच में बैठते हैं, जिसमें से 70 से 75 अभ्यर्थियों का चयन हो रहा है। हर बैच की जहां तक बात की जाए तो आप समझ सकते हैं कितना बेहतर रिजल्ट आ रहा है। लेकिन मैं आप तमाम दर्शकों से कहना चाहूँगा कि देखिए ये जो सारी प्रक्रिया है ना, इन सारी चीज़ों को आप इतना बेहतर जो आप कह रहे हैं, समझ रहे हैं ना, तो आप इसका हिस्सा बनते समय उसी बेहतरी के साथ आप आइए। मैं ये कहना चाहूँगा अपने मेहनत पर भरोसा करिए, गलत लोगों से सावधान रहिए, उसके संपर्क में ना जाइए, दलाल सावधान रहिए, नहीं तो वो आपके माता पिता परिवार की गाढ़ी कमाई जो है उसका शोषण करेंगे, दोहन करेंगे, उसका कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। यहाँ पर बहुत ही बेहतर तरीके से सब कुछ चल रहा है। आप देख सकते हैं यारों का पीछे आप बोर्ड देख सकते हैं, आर्मी रिक्रूटमेंट ऑफिस है। और मैं आपको यहाँ से इसलिए दिखा दिखा रहा हूँ, आगे आने वाले समय में संभव है कि आपको मैं और कुछ भी दिखाने का प्रयास करूँगा, लेकिन आप लोग ध्यान रखिए कि एआरओ मुजफ्फरपुर के चक्कर मैदान आते समय बहुत ही बेहतर तरीके से अपनी तैयारी पर भरोसा करिए। और मैं सुविधा की बात भी आपको बता देना चाहता हूँ कि एआरओ पर पहुँचने के लिए जब आप रेलवे स्टेशन आते हैं, ऐसे तो रेलवे स्टेशन से चक्कर मैदान वॉकिंग डिस्टेंस पर है। अगर आप दक्षिणी छोर पर आप अगर निकलते हैं, चक्कर जो रेलवे मुजफ्फरपुर जो अब आपका स्टेशन है, रेलवे स्टेशन है, वहाँ से अगर आप दक्षिणी छोर पर निकलते हैं तो वॉकिंग डिस्टेंस है। और अगर आप बस से भी आना चाहते हैं ना तो फ्री ऑफ कॉस्ट सुविधा दी गई है, जो कि जिला प्रशासन मुजफ्फरपुर के द्वारा वहाँ से आपको बाइज्जत चक्कर मैदान पर छोड़ दिया जाएगा। दूसरी बात है कि रात के समय आपको कहीं होटल या बाहर रुकने ठहरने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए भी अगर आप जिस दिन आपकी भर्ती है, चूँकि रिपोर्टिंग टाइम जो है वो दिखाया जा रहा है कि 12 बजे के बाद ही आपको रिपोर्टिंग टाइमिंग होनी है, तो अगर आपको उस दिन अगर आप आए हैं तो कहीं होटल में रुकने की ज़रूरत नहीं है, सीधा स्टेशन से आकर चक्कर मैदान पहुंचिए और वहीं से आपको सारी प्रक्रिया जो है वो जानकारी भी मिल जाएगी, वहां रहने के रात में ठहरने की व्यवस्था भी मिल जाएगी और जिससे आपको मदद मिलेगी और आप बेहतर प्रक्रिया का हिस्सा बन सकेंगे। और मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि जो चक्कर मैदान है इसके आस पड़ोस में सारे जगह पर आप कहीं भी गलत लोगों से सावधान रहिए, रुकिए नहीं। मैं बार बार ये कहना चाहता हूँ, किसी से नहीं रुकना, स्टेशन से आना है, आप अपने डॉक्यूमेंट या अपने किसी चीज़ का शेयर नहीं करना है। भर्ती प्रक्रिया के निष्पक्ष और पारदर्शी प्रक्रिया में हिस्सा में आप अपना भागीदारी आई है। और मैं कहना चाहूँगा भारतीय सेना की गौरवपूर्ण इतिहास है और इसको लेकर कहीं से संशय नहीं होना चाहिए। आज की बातें थी। मैं कहना चाहूँगा Chaupal Samachar से नहीं जुड़े हैं जुड़ जाइए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, Facebook पेज को भी लाइक करें, instagram को फॉलो कर लीजिए। हम सब मिलकर बेहतर समाज बना रहे हैं, उसमें आप भी हैं, हम भी हैं, सब लोग मिलकर कुछ बेहतर करने का प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।